नमस्कार आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर आज एक और हम नई और सधिय केति के बारे में जानकारी लेकर आए हैं यह फसल गर्मी के मौसम में वर्षा सुरू होने के समयल लगाया जाता है अच्छी फसल लेने के लिए जमीन में नमी वा मौसम सुस्क होना चाहिए फसल सिंचित असंचित दोनों दसाओं में की जा सकती है इसकी खेती सभी प्रकार के जमीन में की जा सकती है वर्षा होने से पहले खेत की दो तीन बार जुताई कर लेनी चाहिए बुवाई के समय मिट्टी को भुरभुरा बना देना चाहिए वर्सा पर आधारित फसल को छिड़काव विदि से भी बोया जा सकता है अगर सिंचित फसल ली जाए तो बीज पंक्ती से पंक्ती की दूरी 30 सेंटीमीटर पौधे की दूरी 5 से 10 सेंटीमीटर रखनी चाहिए उपजाओ यहम सुखे छेत्रों के लिए केंद्री असद्धिये यहम सुगंधिये अजनू संधान लखनाओं की पोसीता यहम रहितता नामक प्रजातियां प्रयुक्त पाई गई है सिंचित अवस्था में खेती करने पर पहली सिचाई करने के लिए 15 से 20 दिन बाद सिचाई करने चाहिए उसके बाद अगर नियमित वर्षा होती है तो पानी देने की अवस्थ्यक्ता नहीं है अस्वगंधा की फसल 135 से 1500 दिनों के मद्धे खुदाई के लिए तयार हो जाती है पोधों की पत्तियां वा फल पीले हो जाएं तभी खुदाई करनी चाहिए जड़े खुदने के बाद पोधे काट देना चाहिए और मिट्टी को धुल कर छाया में सुखा लेना चाहिए अस्वगंधा की जड़े वा पत्तियां उसधिय रूप में काम में लाई जाती है ट्यूमार परतिरोधी, जिवान परतिरोधी सुखी जड़ों से आयरुवेदी की उनानिक दवाईयां बनाई जाती है इसकी जड़ों से गठिया रोग तुच्चा की बेमारिया फेपड़े में सूजन, पेट के फोड़े तथा मदागनी उपचार में किया जाता है इनकी पतियों से पेट के की इड़े मारने में भी प्रयोग किया जाता है असुगंदा एक कम खर्च में अधिक आमदनी तथा निरियात से विदेशी मुद्रा अरजित करने वाली महतपून औसदिये फसल है असुगंदा की खेती देश के अन्य परदेशों जैसे महराष्ट, राजस्थान, गुजरात, अंधर परदेश, उत्तर परदेश, हरियाना, केरल, जम्बू कसमीर इत्यादे परदेशों में हो रही है खेती करने के लिए महतपूर्ण जानकारी, जैसे की अच्छी जल निकास का प्रबंध करें, बालूई दोमट भूमी का चैन करें, समय पर भोनी करें अच्छे हम सीग्र अंकुरन के लिए भूमी में नमी रखे, कतारों में 30 cm तथा पौधों से 4-5 cm होनी चाहिए बीजो अपचार करें, 20-25 दिन बाद च्छनाई या उचित पौधों की संख्या रखें असुगंधा का उपयों कई जीवन रच्छ का आयुरुवेदिक दवाईयों में किया जाता है असुगंधा का भाविस समय लगभग 45-50 अहजार रुपया प्रतिकुंटल है वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें